राम राम दोस्तों, आज के इस लेक्चर में हम जो टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं उसका नाम है सदिशों का संयोजन, अर्थात addition of vectors. Addition of vectors क्या है? अब तक हमने क्या पढ़ा था? सदिशों का वियोजन, मतलब एक सदिश को कैसे हम उसके दो कंपोनेंट ले सकते हैं, मतलब किन दो कंपोनेंट का वो रिजल्टेंट रहा होगा। आज हम ये देखेंगे कि अगर हमारे पास दो सदिश हैं अलग-अलग, किसी एक बिंदु पर कोई दो बल काम कर रहे हैं या कोई दो वेलोसिटीज़ है, तो उनकी रिजल्टेंट वेलोसिटी क्या होगी, मतलब उनका एडिशन कर देंगे तो दो से एक Vector हमें कैसे मिलेगा। जैसे अब तक हमने क्या सीखा था, हमने सीखा था कि यदि ये कोई Vector P है तो अगर ये अल्फा एंगल पर है तो इधर क्या हो जाएगा, P cos अल्फा, और इसके परपेंडिकुलर में क्या हो जाएगा, P sin अल्फा। तो इससे इसको निकालना हमने सीख लिया था, लेकिन आज जो हम सीखेंगे वो सीखेंगे कि अगर हमारे पास दो अलग-अलग कंपोनेंट हैं तो उनसे उनका रिजल्टेंट कैसे निकालेंगे हम फाइनल। समझ में आया? एक से दो कंपोनेंट प्राप्त करना सदिशों का वियोजन, और दो से एक रिजल्टेंट प्राप्त करना सदिशों का संयोजन। ठीक है, इसके अतिरिक्त एक चीज हमने और देखी थी क्या, कि अगर मेरा कोई Vector है आर, इसके दो कंपोनेंट लेने हैं मुझे, एक पी एक क्यू। ये कैसे कंपोनेंट है? त्रियक कंपोनेंट। त्रियक मतलब ये 90 डिग्री पर नहीं है। अगर ये पी अल्फा है और ये बीटा है तो पी की वैल्यू क्या होती थी? पी होता था आर साइन, साइन में कौन सा एंगल आएगा, दूसरी साइड का, beta upon sine alpha plus beta. और ऐसे क्यू कितना आ जाएगा, आर साइन, साइन में कौन सा एंगल आएगा, दूसरी साइड का, alpha upon sine alpha plus beta. तो इससे ये निकालना तो हम सीख गए थे। आज हम क्या सीखेंगे कि इन दोनों का अगर हमें मान पता है तो उनका रिजल्टेंट कैसे निकालेंगे। ठीक है, यही है मेरा सदिशों का संयोजन। सदिशों के संयोजन में हम आगे बढ़ें उससे पहले मैं कुछ चीज़ें आपको बताना चाहूँगा। पहली बात, जिस प्रकार से हम अदिश राशियों का संयोजन करते हैं, मतलब दो प्लस तीन, ठीक है, पाँच प्लस आठ, बारह पॉइंट तीन प्लस वन पॉइंट फोर, ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा सीधा पाँच, ये कितना हो जाएगा आठ पाँच तेरह, ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा तेरह पॉइंट सात। तो जिस प्रकार से हम अदिश राशियों का संयोजन करते हैं उस प्रकार से मैं दो सदिशों का संयोजन नहीं कर सकता हूं। क्यों? क्योंकि तीन न्यूटन प्लस दो न्यूटन, यहाँ पे तो मैं लिख दूंगा पाँच न्यूटन, लेकिन अगर ये तीन न्यूटन इस बिंदु पर देखो, अगर ये तीन न्यूटन का बल यहाँ पे लग रहा है, एक तो दो न्यूटन लग रहा है और एक इसी बिंदु पर तीन न्यूटन का बल लग रहा है, तब तो ये बात सत्य होगी, तीन न्यूटन प्लस दो न्यूटन बराबर पाँच न्यूटन। लेकिन अगर एक बल दो न्यूटन इस प्रकार से लग रहा है और उसी बिंदु पर तीन न्यूटन दूसरी दिशा में लग रहा है तो ये बात सत्य नहीं होगी। एक और उदाहरण देखो, अभी आपको स्पष्ट समझ में आ जाएगा। अगर दो न्यूटन इधर लग रहा है और तीन न्यूटन विपरीत दिशा में लग रहा है, तो बताओ ये क्या पाँच न्यूटन आएगा क्या? नहीं आएगा ना। क्यों? अब ये बात जिस मैं क्या कहना चाह रहा हूं, मैं ये कहना चाह रहा हूं कि जिस प्रकार से हम अदिश राशियों का योग करते हैं, बीजीय योग, ठीक है ना, मैथमेटिकल एल्जेब्रिक समेशन करते हैं, उसी प्रकार से हम सदिश का Vector का एडिशन नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि सदिश में परिमाण के साथ साथ परिमाण के साथ साथ दिशाएं भी मायने रखती हैं, हमें उनका भी एडिशन करना पड़ता है, उसका भी प्रभाव पड़ता है। तो कैसे करेंगे अब सदिशों का संयोजन? उसके लिए कुछ अलग मेथड है, वही मेथड हम आज देखने जाएंगे। ठीक है, तो शुरू करते हैं हम आज का हमारा लेक्चर। आप टॉपिक डाल लीजिए, Addition of Vectors, सदिशों का संयोजन। अब सदिशों का संयोजन के लिए कुछ नियम दिए गए हैं, वो नियम क्या है मैं एक बार आपको सामने लिख देता हूं। सदिशों के जो संयोजन के लिए जो नियम दिए हैं उसमें पहला है सदिशों का त्रिभुज का नियम। सदिशों का त्रिभुज का नियम, इसको इंग्लिश में बोलते हैं law of triangle of vectors. ठीक है, कहीं ना कहीं आपको law of triangle of forces भी सुनाई देगा। मतलब अगर दो दो फोर्सेस का अगर हम समेशन करें इस त्रिभुज के नियम से तो वो law of triangle of forces कहला जाता है। वैसे इसको बोलेंगे law of triangle of vectors. ठीक है, दूसरा नियम है मेरा सदिशों का समांतर चतुर्भुज का नियम। अब समांतर चतुर्भुज के नियम को अंग्रेजी में क्या बोलेंगे? Law of parallelogram of vectors. ठीक है, समांतर चतुर्भुज का नियम। तीसरा नियम है मेरा सदिशों का बहुभुज का नियम। सदिशों का बहुभुज का नियम नियम इसको इंग्लिश में क्या बोलेंगे? Law of polygon of vectors. अगर कहीं आपको law of polygon of forces, law of parallelogram of forces, law of triangle of forces समझ में या सुनने को मिले तो आप घबराइएगा नहीं, कंफ्यूज मत होइएगा। यही वाला नियम है, Vector की जगह अगर वो फोर्स का एडिशन करेगा तो उसको लॉ ऑफ फोर्सेस कह देता है। ठीक है, अब जैसे मैंने कहा था कि जिस प्रकार से हम बीजगणितीय राशियों का योग करते हैं दो प्लस तीन बराबर पाँच, उस प्रकार से सदिश का संयोजन नहीं कर सकते। एक बात ये हो गई। दूसरी बात दूसरी बात क्या कि एक सदिश को एक सदिश को मैं किसी भी जगह पर विस्थापित कर सकता हूं, किसी भी जगह पर विस्थापित कर सकता हूं जब तक कि मैं उसकी दिशा को और उसके परिमाण को नहीं बदलूं। अर्थात अगर ये एक दो न्यूटन का बल है तो ये मैं इसको यहाँ पर भी रख सकता हूँ, मैं इसको दो न्यूटन यहाँ पर भी रख सकता हूँ, मैं इसको दो न्यूटन यहाँ पर भी रख सकता हूँ। मुझे इसकी लंबाई चेंज नहीं करनी, लंबाई मतलब मैग्नीट्यूड, वो चेंज नहीं करना है और मुझे उसकी डायरेक्शन नहीं बदलनी। मैं ये दो न्यूटन नहीं बोल सकता, क्यों? क्योंकि ये और ये फिर अलग Vector हो जाएंगे, इसकी डायरेक्शन मैंने बदल दी, इसलिए मैं एक ही Vector को अंतरिक्ष में कहीं पर भी विस्थापित कर सकता हूँ। जैसे कि अगर ये मेरा तीन मीटर पर सेकंड की वेलोसिटी है तो मैं हर जगह इसको ले जा सकता हूँ इसी एंगल पर, तीन मीटर पर सेकंड, तीन मीटर पर सेकंड, ठीक है। तो मैं एक सदिश को जब तक कि मैं उसका दिशा और परिमाण के साथ छेड़छाड़ नहीं करूं, मैं उसको कहीं पर भी विस्थापित कर सकता हूं। दूसरी बात हो गई। तीसरी बात, एक सदिश में केवल समान सदिश ही जोड़ा या घटाया जा सकता है। समान सदिश से मतलब, समान सदिश से मतलब आपको मैं सरल शब्दों में बताऊं, तीन किलो में दो किलो जोड़ सकता हूं क्या? ठीक है, कितना आ जाएगा? पाँच किलो। ठीक है, अब मुझे बताना, तीन किलो में दो किलोमीटर जोड़ सकता हूं क्या? नहीं जोड़ सकता ना। क्यों? क्योंकि ये द्रव्यमान है और ये दूरी है। द्रव्यमान में आप हमेशा द्रव्यमान ही जोड़ सकते हैं और द्रव्यमान ही मिलेगा। दूरी में आप दूरी ही जोड़ सकते हैं और दूरी ही मिलेगी। उसी प्रकार सदिश, अगर सदिश में आप कोई फोर्स जोड़ रहे हैं दो न्यूटन, तो आप दो न्यूटन को आप तीन न्यूटन, पंद्रह न्यूटन, पच्चीस न्यूटन के साथ समेशन कर सकते हैं, एडिशन कर सकते हैं, योग कर सकते हैं। आप इसका तीन मीटर पर सेकंड के साथ योग नहीं कर सकते, अर्थात समान सदिश ही जोड़े या घटाए जा सकते हैं, जैसा बीजगणित में होता था। ये बात हो गई। चौथी बात, चौथी बात कि मेरे जो सदिशों का योग होता है वो साहचर्य के नियम का पालन करता है। साहचर्य का नियम क्या होता है? साहचर्य का नियम देखो, तीन प्लस पाँच बराबर कितना होता है? आठ, ठीक है, और पाँच प्लस तीन कितना होता है? आठ होता है। मतलब ए प्लस बी बराबर बी प्लस ए, ठीक है। ये क्या है मेरा साहचर्य का नियम। एक और बात बोल दूं, या फिर मैं ऐसे कह दूं A plus B plus C बराबर A plus B plus C, मतलब तीन प्लस पाँच प्लस दो, तीन और पाँच को जोड़ूंगा तो आठ आएगा, आठ और दो, दो कितना होगा? दस। उसी प्रकार से अगर मैं तीन प्लस पाँच प्लस दो इसको जोड़ूं तो ये क्या होगा? पाँच और दो सात, सात तीन दस और आठ और दो दस। तो ये साहचर्य का नियम है। तो मैं अगर Vector ए में Vector बी जोड़ूं तो अगर मुझे Vector सी मिलता है तो Vector बी में Vector ए जोड़ने पर भी Vector सी मिलेगा। इसे बोलते हैं साहचर्य का नियम। तो क्या होता है मेरा सदिशों का संयोजन, सदिशों का योग क्या करता है मेरा साहचर्य के नियम का पालन करता है, ठीक है। अब ये हमारी मोटी-मोटी बातें हो गई। अब हम सीधे अपने नियमों पर आ जाते हैं। कौन-कौन से नियम? सदिशों का त्रिभुज का नियम, सदिशों का समांतर चतुर्भुज का नियम और सदिशों का बहुभुज का नियम।
इंग्लिश में क्या बोलेंगे? Law of triangle of vectors, law of parallelogram of vectors, law of polygon of vectors. ठीक है, अब देखो ये जो त्रिभुज के नियम, समांतर चतुर्भुज का नियम, बहुभुज का नियम है, ये आपको ग्राफिकली या फिर आपको डायग्राम में कैसे आप परिणामी सदिश पता करेंगे उसके बारे में आइडिया देते हैं। जो मैथमेटिकल कैलकुलेशन वाला पार्ट होगा वो हम अगले लेक्चर में देखेंगे। आज हम देखेंगे कि डायग्राम में मैं परिणामी सदिश को कैसे दिखाऊंगा। हालांकि परिणामी सदिश का जो हम कैलकुलेशन करेंगे वो इन्हीं के चित्रों का उपयोग करके कुछ कंपोनेंट लेके कुछ रिजल्टेंट निकाल के परिणामी निकालेंगे, लेकिन यहाँ पे मैं सिर्फ आपको डायग्राम के रूप में दिखाऊंगा। ठीक है, देखो सबसे पहले लेता हूं मैं सदिशों के त्रिभुज का नियम, law of triangle of vectors. ठीक है, ये क्या कहता है? ये कहता है मुझे, पहले एक बात ध्यान से सुन लेना, यदि किसी बिंदु पर, यदि किसी बिंदु पर कार्यरत कोई दो सदिश, सदिश ए और सदिश बी पकड़ लेता हूं मैं, सदिश बी, ठीक है, यदि किसी बिंदु पर कार्यरत कोई दो सदिश, कैसे, किसी भी कोण पर, ठीक है ना, यदि किसी बिंदु पर किसी कोण पर कार्यरत दो सदिशों को किसी त्रिभुज की दो क्रमागत भुजाओं द्वारा निरूपित कर दिया जाए तो उस त्रिभुज की तीसरी भुजा विपरीत क्रम में परिणामी सदिश के परिमाण एवं दिशा को व्यक्त करेंगी। अब समझो बात को, मान लो सदिश ए और बी ना फोर्स हैं, ये फोर्स है दो न्यूटन और इसको ले लेते हैं हम पाँच न्यूटन, पाँच न्यूटन, और ये फोर्स है तीन न्यूटन, ये है मेरे साठ डिग्री के कोण पर। ये बात समझ में आ गई। अब अगर मैं इन दो सदिशों को, जैसा मेरा त्रिभुज का नियम कह रहा है मैं वैसा करता हूं, अगर मैं इन दो सदिशों को त्रिभुज की दो भुजाओं द्वारा निरूपित कर दूं एक ही क्रम में, एक ही क्रम क्या होगा अभी बताते हैं। देखो मैंने आपको बोला था कि एक Vector को मैं कहीं पर भी ले जा सकता हूं जब तक मैं उसका परिमाण और उसकी दिशा के साथ छेड़छाड़ नहीं करूं। तो मैं Vector ए को लिख देता हूं, Vector ए को लिख दिया मैंने, ये हो गया Vector ए, Vector ए बराबर पाँच न्यूटन। अब देखो मुझे ये जो लाइन है इसका बड़ा महत्व है। देखो ये यहाँ पर अगर ये है जीरो डिग्री तो मुझे ये पैरेलल कहीं पर भी ले जाऊं, लेकिन कहाँ रखनी होगी मुझे, जीरो डिग्री पर ही रखनी होगी, इसके समांतर ही होनी चाहिए। दूसरी बात, अगर मैंने इस लाइन को पाँच सेंटीमीटर की खींचा है तो उसी के अनुरूप मुझे बाकी की लाइनें भी खींचनी होगी, मतलब मैं स्केल चेंज नहीं कर सकता। अगर मैंने स्केल मान लिया, स्केल क्या मान लिया मैंने, कि एक सेंटीमीटर बराबर एक न्यूटन, तो पाँच न्यूटन की लाइन कितने की आएगी? पाँच सेंटीमीटर की। तो मैंने पाँच सेंटीमीटर की ये लाइन खींच दी। अब मुझे दूसरा Vector कौन सा है? बी, वो कितना है? तीन न्यूटन। अब मुझे त्रिभुज की भुजा बतानी है। अब देखो त्रिभुज की मेरे पास दो भुजाएं हैं, एक तो मैं त्रिभुज यहाँ से शुरू कर सकता हूँ, यहाँ से शुरू करूंगा तो मुझे Vector कैसे लाना है? पैरेलल। तो पैरेलल कैसे लाऊंगा मैं? यहाँ पे ले आऊँ साठ डिग्री के एंगल पर, तो एक तो ले आया, ये साठ डिग्री के एंगल पर मैं ये दूसरा Vector ले आया। अब अगर पाँच न्यूटन की भुजा की लंबाई पाँच सेंटीमीटर थी तो तीन न्यूटन की भुजा की लंबाई कितनी होनी चाहिए? तीन सेंटीमीटर। तो ये भुजा इसकी तुलना में छोटी आएगी। तो साठ डिग्री के कोण पर मैंने तीन सेंटीमीटर की लाइन खींच दी, ये हो गया मेरा Vector बी, कोई आपत्ति नहीं है। अब देखो, अब मैं अगर इसको मिलाता हूं तो ये त्रिभुज हो गया, हो गया, हो गया। अब जो दूसरी बात, ये मैंने सबसे पहले कौन सी लाइन खींची थी? Vector ए बराबर पांच न्यूटन, Vector ए बराबर पांच न्यूटन। अब मैंने कहा था कि मैं किसी भी सदिश को जब तक मैं उसकी दिशा और परिमाण के साथ छेड़छाड़ न करूं मैं कहीं पर भी विस्थापित कर सकता हूं। तो मैं Vector बी को अब क्या करता हूं, मैं यहां से खींचता हूं, वही साठ डिग्री के कोण पर कितने? तीन सेंटीमीटर की लाइन, तो Vector बी बराबर तीन न्यूटन, ये हो गया कितने कोण पर? साठ डिग्री के कोण पर। तो अब त्रिभुज, त्रिभुज कैसे बनेगा? मैं बाकी के दो पॉइंटों को मिला दूं, ये त्रिभुज बन गया। अब एक ये त्रिभुज बना, एक ये त्रिभुज बना, मैं नाम दे देता हूं A B C P Q R, ठीक है। तो मेरा समा, ये त्रिभुज का नियम क्या कहता है? मेरा त्रिभुज का नियम कहता है कि यदि किसी बिंदु पर किसी कोण पर कार्यरत किन्हीं दो सदिशों को त्रिभुज की दो क्रमागत भुजाओं द्वारा, अब क्रमागत भुजाओं, क्रमागत भुजाएं किसे कहते हैं? देखो ये ए से बी इधर जा रहा है, मतलब आप बिंदु ए पर खड़े हुए और सदिश की दिशा में गए तो कहां पहुंचे? बिंदु बी पर, बिंदु बी पर पहुंचे। अब बिंदु बी से आपका जो दूसरा Vector है वो उसकी दिशा किधर है? इधर। तो ये आपको कहां ले जा रहा है? आगे ले जा रहा है। तो ये है क्रमागत, मतलब ये इस दिशा में फिर इस दिशा में आप एक रोटेशन में चलते जा रहे हैं, एक के बाद दूसरा। लेकिन इसमें ये क्रमागत है क्या? देखो आप पहले आपने क्या किया था? Vector ए, Vector ए पे आप अगर यहाँ पे खड़े हो तो इसकी दिशा में कहाँ पहुंच गए? यहाँ पर। लेकिन अब आप Vector बी पे आ पा रहे हो क्या? नहीं आ पा रहे, क्योंकि Vector बी आपकी इस दिशा में जा रहा है और Vector ए आपका इस दिशा में जा रहा है, ठीक है। तो ये क्रमागत नहीं है। क्रमागत अगर दूसरे शब्दों में बताऊं तो जिस बिंदु पर पहला Vector स्टार्ट होता है या खत, पहला Vector कहां से स्टार्ट हुआ? यहां से। ये खत्म कहां हुआ? यहां पे। तो दूसरा Vector मेरा कहां से शुरू होगा? जहां पर पहला Vector मेरा खत्म हुआ है। तो पहला Vector मेरा कहां खत्म हुआ? बी पॉइंट पर। तो मेरा जो दूसरा Vector बी है वो बी पॉइंट से शुरू होगा। मतलब पहला Vector जिस बिंदु पर खत्म हुआ है उस बिंदु से मेरा दूसरा Vector शुरू होना चाहिए, तो उसे हम क्रमागत कहेंगे। तो ये ए Vector हो गया, यहाँ से शुरू यहाँ पे खत्म। अब बी Vector कहाँ से शुरू होगा मेरा, यहाँ से शुरू यहाँ पे खत्म होगा। तो मैं इसे क्रमागत कहूँगा। तो त्रिभुज का नियम क्या कहता है कि यदि किसी बिंदु पर कार्यरत, किसी कोण पर कार्यरत दो सदिशों को त्रिभुज की किन्हीं दो भुजाओं द्वारा क्रमागत रूप में, तो ये वाला क्या है, क्रमागत रूप में है, ये क्रमागत रूप में नहीं है, तो ये त्रिभुज का नियम नहीं है, ये त्रिभुज का नियम है। क्रमागत रूप में व्यक्त किया जाए तो त्रिभुज की तीसरी भुजा, तीसरी भुजा कौन सी हो गई, ए बी तो हो गई Vector ए, बी सी हो गई Vector बी, और तीसरी भुजा क्या है, ए सी। तो त्रिभुज की तीसरी भुजा विपरीत क्रम में, विपरीत क्रम में मतलब अगर ए से बी, बी से सी और अगर सी से ए आ जाता, जहां पे पहला दूसरा Vector खत्म हो रहा है, अगर वहीं से मेरा तीसरा Vector शुरू हो जाता तो एक ही क्रम हो जाता। विपरीत क्रम में मतलब उल्टा, तीर सी से ए नहीं आएगा, ए से सी जाएगा। तो त्रिभुज की तीसरी भुजा विपरीत क्रम में परिणामी सदिश को व्यक्त करती है। अतः ये क्या बताता है मेरा, ये रिजल्टेंट Vector बताता है, ये Vector ए प्लस बी का क्या है, एडिशन है, योग है। फिर से सुनना, यदि किसी बिंदु पर किसी कोण पर कार्यरत दो सदिशों को त्रिभुज की दो क्रमागत भुजाओं द्वारा निरूपित किया जाए, ठीक है, अब इसको और ज़्यादा बढ़िया कहूँ तो त्रिभुज की दो भुजाओं को परिमाण एवं दिशा में त्रिभुज की दो क्रमागत भुजाओं द्वारा निरूपित किया जाए, मतलब मुझे मैग्नीट्यूड का भी ध्यान रखना है। इसकी लंबाई पाँच सेंटीमीटर है तो इसकी तीन होनी चाहिए, लंबाई मेरे को बड़ी छोटी नहीं करनी है अपनी मर्जी से, पैमाने के अनुसार, स्केल के अनुसार जितनी आएगी उतनी ही लिखनी है। निरूपित किया जाए तो त्रिभुज की तीसरी भुजा, तीसरी भुजा, दो भुजाएं तो हमने बना दी दो Vector से, जो तीसरी भुजा बची बाकी के जो दोनों पॉइंट को मिलाने पर वो विपरीत क्रम में परिणामी सदिश को दिखाएंगी। तो मेरा परिणामी सदिश क्या हो गया, ये भुजा ए सी हो गई, ठीक है। अब इसका परिमाण तो मुझे क्या बता देगा, ये भुजा की लंबाई, अर्थात ये चार सेंटीमीटर की लाइन खींची थी, ये तीन सेंटीमीटर की लाइन खींची थी। जो ए, अगर मैं इनको बिल्कुल सही बनाऊं और साठ डिग्री का एंगल बनाऊं तो जो मैं ए और सी के बीच की लाइन को मेजर करूं, अगर सपोज इस लाइन का मेजरमेंट किया और मेरे पास ये आया 8.3 सेंटीमीटर, तो मैंने स्केल क्या लिया था, एक सेंटीमीटर बराबर एक न्यूटन, तो मेरा जो Vector आर होगा उसका जो मॉडुलस होगा, उसका परिमाण होगा, वो कितना हो जाएगा, 8.3 न्यूटन। ये हम जब कैलकुलेशन से निकालेंगे तब भी ये इतना ही मिलेगा। तो ग्राफिकल प्रेजेंटेशन हमको बहुत सटीक आइडिया देता है, अगर हम बिल्कुल सही बनाएंगे तो मान भी बिल्कुल नहीं सही मिलेगा। और अगर हम इस कोण को नाप लें तो मुझे परिणामी सदिश की दिशा भी मिल जाएगी। ये कोण मान लो मुझे मिल जाता है 30 डिग्री, तो परिणामी सदिश 30 डिग्री पर ही आएगा जब हम कैलकुलेशन से निकालेंगे।
ठीक है, तो इसमें क्या मायने रखता है कि आप ग्राफ अपने डायग्राम को कितनी सावधानी पूर्वक बनाते हैं। सावधानी पूर्वक मतलब लाइन की डिस्टेंस आपको बिल्कुल एक्यूरेट बनानी है, एंगल आपको बिल्कुल एक्यूरेट लेने हैं। ठीक है, तो सदिश का त्रिभुज का नियम क्या कहता है कि ये किसी बिंदु पर किसी कोण पर कार्यरत अगर दो सदिशों को त्रिभुज की दो भुजाओं क्रमागत भुजाओं द्वारा निरूपित कर दिया जाए तो त्रिभुज की तीसरी भुजा विपरीत क्रम में परिणामी सदिश के परिमाण एवं दिशा को व्यक्त करेंगी या करती है। ठीक है, मेरे ख्याल से त्रिभुज का नियम समाप्त हो गया। अब जो त्रिभुज का नियम है उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं समांतर चतुर्भुज के नियम की तरफ। अब समांतर चतुर्भुज का नियम क्या है साहब? देखो, समांतर चतुर्भुज का नियम क्या कहता है? समांतर के चतुर्भुज का नियम कहता है वही वाली बात, यदि किसी बिंदु पर कार्यरत, अब मैं ले लेता हूं P, कुछ भी नाम ले दो, और ये ले लो Q। यदि किसी बिंदु पर कार्यरत दो सदिशों को, ये एंगल ले लो अल्फा, मैं अल्फा ले लेता हूँ, अब 60 डिग्री 30 डिग्री इस प्रकार से ले लूँगा। ये Vector कुछ भी हो सकते हैं, फोर्स हो सकते हैं, एक्सेलरेशन हो सकते हैं, वेलोसिटी हो सकते हैं, मतलब ये सदिश कुछ भी हो सकते हैं, वेग, संवेग, कुछ भी जो सदिश राशि हो। यदि किसी बिंदु पर, अब इसका स्टेटमेंट बोल रहा हूँ, एक बार सुनना, यदि किसी बिंदु पर कार्यरत दो सदिशों को समांतर चतुर्भुज की दो आसन्न भुजाओं द्वारा निरूपित किया जाए तो उन आसन्न भुजाओं के कटान बिंदु से गुजरने वाला विकर्ण परिणामी सदिश के परिमाण एवं दिशा को बताएगा। ठीक है, क्या क्या बातें आई? यदि किसी बिंदु पर कार्यरत दो सदिशों को, समझ में आया आया, समांतर चतुर्भुज की दो आसन्न भुजाओं, भुजाएं समझ में आती, आसन्न भुजाएं क्या होती है? आसन्न भुजाएं, भुजाएं द्वारा निरूपित किया जाए तो आसन्न भुजाओं के कटान बिंदु से गुजरने वाला विकर्ण, कटान बिंदु से गुजरने वाला विकर्ण परिणामी सदिश के परिमाण एवं दिशा को व्यक्त करेगा। देखो, अब सबसे पहले तो जिसको ये नहीं पता हो कि समांतर चतुर्भुज किसे कहते हैं, चतुर्भुज किसे कहते हैं? ऐसी आकृति जो चार भुजाओं से बंद हो चतुर्भुज कहलाती है। ये भी चतुर्भुज है, ये भी चतुर्भुज है, ये भी चतुर्भुज है। अगर ये सीधी खींच दो तो इसको, ये भी चतुर्भुज है, ठीक है ना, ये भी चतुर्भुज है, सब चतुर्भुज है। अब समांतर चतुर्भुज किसे कहते हैं? ऐसा चतुर्भुज जिसकी आमने सामने की भुजाएं कैसी हो, समानांतर हो। मतलब ये भुजा ऐसी है और एक भुजा ऐसी है, तो इसके सामने की भुजा मतलब ये ये बिल्कुल इसके समांतर हो, और इसके इसके सामने की भुजा ये ये मतलब ये बिल्कुल इसके समांतर हो। इनका बराबर होना आवश्यक नहीं है, लेकिन सामने की भुजाएं तो बराबर होगी। ये इसके बराबर होगी, ये इसके बराबर होगी, इनका बराबर होना आवश्यक नहीं है।
ठीक है, वो समचतुर्भुज हो जाता है। ठीक है, तो समानांतर चतुर्भुज हमें समझ में आ गया। इस, ये देखो, ये ऐसा भी हो सकता है, ये इसके बराबर है और ये इसके बराबर है। ठीक है, बात समझ में आ गई समांतर चतुर्भुज किसे कहते हैं। अब ये क्या कह रहा है मुझे समांतर चतुर्भुज का नियम, यदि किसी बिंदु पर किसी कोण पर कार्यरत दो सदिशों को समांतर चतुर्भुज की दो आसन्न भुजाओं द्वारा निरूपित कर दिया जाए। अब एक समानांतर चतुर्भुज मैं बना लेता हूं। अब इसकी कितनी भुजाएं हैं? एक, दो, तीन, चार। अब देखो आसन्न भुजाएं किन्हें कहते हैं? आसन्न भुजाएं वो होती है जिनमें एक बिंदु कॉमन होता है। तो एक, एक और चार में ये पॉइंट कॉमन है तो एक और चार आसन्न भुजाएं हैं। ठीक है, एक और दो में ये पॉइंट कॉमन है तो एक और दो आसन्न भुजाएं हैं। दो और तीन में ये पॉइंट कॉमन है तो दो और तीन क्या है मेरी आसन्न भुजाएं हैं। तीन और चार में ये पॉइंट कॉमन है तो तीन और चार आसन्न भुजाएं हैं। क्या चार और दो में कोई पॉइंट कॉमन है क्या? इसके ये दो पॉइंट रहे, इसके दो पॉइंट नहीं रहे, तो ये आसन्न भुजाएं नहीं है, ये सम्मुख भुजाएं हैं, सम्मुख। ऐसे तीन और एक क्या है? सम्मुख भुजाएं हैं। अब लॉ ऑफ पॉलीगन में हम क्या पढ़ेंगे? अगर एक बिंदु पर किसी कोण पर कार्यरत दो सदिशों को समांतर चतुर्भुज की दो आसन्न भुजाओं द्वारा निरूपित कर दिया जाए। अब मैं समांतर चतुर्भुज की आसन्न भुजाएं बता रहा हूं, मतलब इनमें पॉइंट कॉमन होना चाहिए। ठीक है, अब ये मैंने बनाई एक Vector मेरा P। ठीक है, दूसरा Vector Q कहां से बनाऊंगा मैं? दूसरा Vector Q मैं बनाऊंगा इधर से। ठीक है, अब दूसरा Vector Q सर आप यहां से भी तो बना सकते थे, बना सकता था, कोई आपत्ति नहीं है, लेकिन उसने मुझे ये नहीं कहा कि मुझे एक ही क्रम में बनाना है। उसने मुझे ये तो नहीं कहा ना समांतर चतुर्भुज में कि किन्हीं दो आसन्न भुजाओं एक ही क्रम में, ऐसा कुछ नहीं बोला। तो मेरा क्रम कैसा भी हो सकता है। ठीक है, और यहाँ पर मैं क्या करूंगा, मैं आसन्न भुजाएं इस प्रकार से लूंगा कि ये सदिश मेरे दोनों एक ही बिंदु से निकलें। ठीक है, तो मैंने दो Vector बना लिए P और Q। मैं इसकी लंबाई थोड़ी चेंज कर देता हूँ वरना कंफ्यूजन होगा, P Vector. ठीक है, अब देखो पहला काम हो चुका, हमारी आसन्न भुजाएं किसे कहते हैं हम समझ चुके। अब मैंने ये एक त्रिभुज बनाया, सॉरी एक Vector बनाया P, दूसरा Vector बनाया मैंने, जिस बिंदु से P निकला है उसी बिंदु से मैं Q को स्टार्ट करूंगा। दूसरा Vector बनाया मैंने Q, ये Vector Q। अब ये वही है, इसकी जो लंबाई है वही लंबाई इसकी है और इसकी P की जो लंबाई है वही लंबाई P की है। मैं लंबाइयों को चेंज नहीं कर सकता, वो स्केल से जितनी आएगी उतनी रखनी है। ये कोण अल्फा है तो ये कोण भी कितना होगा, अल्फा, मैं इसे नहीं बदलूंगा। अब समांतर चतुर्भुज की दो आसन्न भुजाओं द्वारा मैंने दोनों सदिशों को निरूपित कर दिया। तो समांतर चतुर्भुज कहाँ बना? समांतर चतुर्भुज तो मुझे बनाना पड़ेगा। तो अब समांतर चतुर्भुज क्या होता है, इसके समानांतर सामने वाली भुजा होना चाहिए। तो इस पॉइंट से मैं एक समांतर रेखा खींचूंगा, ठीक है, और इस पॉइंट से इसके समांतर रेखा खींचूंगा।
ये जहां काटेगी ये मेरा क्या हो गया, एक समांतर चतुर्भुज बन गया। A B B C D, तो ए बी सी डी क्या है मेरा, एक समांतर चतुर्भुज है, ठीक है ना। तो ए बी सी डी मेरा एक समांतर चतुर्भुज बन गया। अब इसके दो विकर्ण हैं, एक विकर्ण तो है ए सी और एक विकर्ण है बी डी या डी बी, ठीक है। तो सदिशों का समांतर चतुर्भुज का नियम क्या कहता है कि अगर एक बिंदु पर कार्यरत दो सदिशों को समांतर चतुर्भुज की दो आसन्न भुजाओं द्वारा निरूपित कर दिया जाए तो इनके कटान बिंदु से, इनका कटान बिंदु क्या है ये, इनके कटान बिंदु से गुजरने वाला विकर्ण, कौन सा विकर्ण गुजर रहा है कटान बिंदु से, ए सी, तो इनके कटान बिंदु से गुजरने वाला विकर्ण परिणामी सदिश के परिमाण कितना होगा, परिणामी सदिश P प्लस क्यू, इसके परिमाण एवं इसकी दिशा को बताएगा। इसको दिशा को मैं थीटा बोल दूं, इसकी दिशा को बताएगा। मतलब जैसा त्रिभुज के नियम में हमने किया था वैसे ही अगर मैं प्रॉपर लंबाई से अगर मैं P को बना दूं और प्रॉपर एंगल पर Q की लंबाई को बना दूं और एक समांतर चतुर्भुज बनाऊं तो ये जो विकर्ण आएगा कटान बिंदु से गुजरने वाला, इसकी लंबाई को मेजर करूं और उसको स्केल से मल्टीप्लाई करूं तो मुझे रिजल्टेंट का मैग्नीट्यूड परिमाण मिल जाएगा, और ये एंगल मेजर करूं तो मुझे उसका कोण भी मिल जाएगा। अब ये बात तो समझ में आ गई, लेकिन क्या सर त्रिभुज का नियम और समांतर चतुर्भुज के नियम में कोई अंतर है क्या? कोई अंतर नहीं है, कोई अंतर नहीं है तो अलग से क्यों बनाया हमने? देखो त्रिभुज का नियम क्या कहता था कि इन दो भुजाओं को पहली बना दी मैंने P, दूसरी बना दी मैंने Q, एक ही क्रम में, एक ही क्रम में मतलब जहां पहला खत्म हुआ दूसरा वहां शुरू होगा, दूसरी बना दी Q। तो अगर मैं दो सदिशों को त्रिभुज की दो भुजाओं द्वारा एक ही क्रम में निरूपित करूं तो परिणामी सदिश क्या होगा मेरा, इनके जो तीसरी भुजा होगी विपरीत क्रम में, ये विपरीत क्रम, तो ये क्या होगा मेरा परिणामी सदिश r बराबर p प्लस क्यू, ठीक है। अब सर आप बोल रहे हो दोनों एक है, कैसे एक है? ये ऐसे एक है कि ये Q है, तो मैंने क्या बोला था कि किसी भी Vector को मैं अगर लंबाई और दिशा को चेंज ना करूं तो कहीं पर भी विस्थापित कर सकता हूं। तो ये भुजा इसके समानांतर है क्या, लंबाई में बराबर है क्या, तो इसको भी क्या मैं Vector Q बोल सकता हूं क्या, Q बोल सकता हूं, Q बोल दिया तो Q बोल दिया तो ये देखो त्रिभुज ए बी सी, क्या यही वाला त्रिभुज बन रहा है क्या? ये भुजा P, ये भुजा P, ये भुजा Q, ये भुजा Q, तो ये तीसरी भुजा विपरीत क्रम में, ये तीसरी भुजा विपरीत क्रम में, परिणामी सदिश को बता रही है, परिणामी सदिश को बता रही है, परिणामी का कोण बता रहा है, परिणामी का कोण बता रहा है।
आई बात समझ में? और ये वाला कोण कितना हो जाएगा, दो के बीच का कोण अल्फा, जो यहाँ पर अल्फा दिया हुआ है। ठीक है, तो समांतर चतुर्भुज का नियम और त्रिभुज का नियम एक ही बात है, उसमें कोई खासा अंतर नहीं है, कहने के लिए स्टेटमेंट अलग हो जाता है। ठीक है, तो हमने क्या पढ़ लिया, समांतर चतुर्भुज का नियम और सदिशों के त्रिभुज का नियम हमने पढ़ लिया। अब इसमें खास बात क्या है, आप नोट करो कि ये सिर्फ हमें किसी बिंदु पर कार्यरत केवल दो Vector, केवल दो सदिशों का संयोजन देता है। अगर दो से अधिक Vector होंगे तो ये कोई बात नहीं कहता है। फिर हम कैसे सॉल्व करेंगे कि दो से तीसरा निकालो, फिर रिजल्टेंट और अगला उसका रिजल्टेंट निकालो। ये केवल दो दो का ही एडिशन कराता है, ये केवल दो दो का ही एडिशन कराता है। तो समांतर चतुर्भुज का नियम एवं त्रिभुज का नियम से हम एक बिंदु पर कार्यरत केवल दो सदिशों का संयोजन कर सकते हैं। कितनों का? केवल दो सदिशों का संयोजन संयोजन। अब ये तो बात हो गई, दो सदिशों के संयोजन की आवश्यकता पड़ेगी तो हम ये दोनों नियम काम में ले लेंगे। लेकिन अगर किसी बिंदु पर कई सारे फोर्स काम कर रहे हों, कई सारे वेग काम कर रहे हों, ये P Q R S T, तो क्या करेंगे? तो क्या त्रिभुज के नियम, समांतर चतुर्भुज के नियम से ही हमें काम करना पड़ेगा क्या? ये दो लेके उसका परिणामी निकालूं, फिर वो वो परिणामी और ये लेके परिणामी निकालूं, फिर इनसे ऐसे आगे बढ़ना पड़ेगा क्या? या कोई और तरीका है? और तरीका भी है। वो तरीका क्या है? सदिश के बहुभुज का नियम, law of polygon of vectors. ये क्या कहता है? Law of polygon of vectors कहता है कि यदि किसी बिंदु पर कार्यरत, अब मैं इन बलों का आपको एंगल बता देता हूं, ये angle alpha, beta, gamma, delta, ठीक है। अगर किसी बिंदु पर कार्यरत अनेक सदिश, मैं बल बोल दूं एक बार के लिए, अगर किसी बिंदु पर अनेक बल कार्यरत हों तो उन बलों को किसी बहुभुज की भुजाओं द्वारा क्रमागत रूप में निरूपित कर दिया जाए तो उस बहुभुज को बंद करने वाली अंतिम भुजा, बंद करने वाली अंतिम भुजा विपरीत क्रम में उन सभी सदिशों के परिमाण, परिणामी की परिणाम एवं दिशा को व्यक्त करेगी। देखो एक बार क्या कहा मैंने कि सारे Vector से P Q R S T, इनको मैं रिप्रेजेंट करता हूं एक पॉलीगन से, बहुभुज सी भुजाओं से। अब इसकी जितनी लंबाई है उतनी लंबाई का मैं एक सदिश बना देता हूं। इस सदिश को कहीं पर भी ले जा सकता हूं। ये हो गया मेरा Vector P। अब Vector P से Q कितने कोण पर है? अल्फा। तो यहां से अल्फा कोण पर मैं Vector Q बना देता हूं। देखो ये Vector Q उतनी ही लंबाई का, क्योंकि मुझे सदिश को इधर उधर ले जाना अलाउ है, लेकिन उसकी लंबाई में और उसकी दिशा में छेड़छाड़ करना अलाउ नहीं है। तो P और Q बना दिया। अब Q के बाद ये R, R कितने एंगल पे है?
P से कितने एंगल पे है? P से एंगल पे है बीटा पर, और Q से कितने एंगल पे है? Q से एंगल पे है बीटा माइनस अल्फा। तो या तो मैं यहां से बीटा माइनस अल्फा का कोण बना दूं, ये बीटा माइनस अल्फा, या फिर मैं यहां से बीटा का कोण बना लूं, एक ही बात है। मतलब मैंने ये वाला सदिश बना दिया, ये वाला सदिश हो गया मेरा आर। अब देखो ये क्रमागत है, ये जहां पे खत्म हो रहा है वहां से दूसरा सदिश स्टार्ट, ये जहां पे खत्म हो रहा है वहां से तीसरा सदिश स्टार्ट हो रहा है। तो इसी को क्या बोलते हैं? क्रमागत रूप से, एक ही क्रम में। अब ये आर, आर के बाद अगला सदिश कौन सा है? एस। एस कितने कोण पर है? एस का कोण है आर से गामा माइनस बीटा, तो इसको गामा माइनस बीटा, ये अब गामा माइनस बीटा, तो ये सदिश कैसा आ जाएगा मेरा? एस, ये मेरा Vector एस आ गया। अब Vector एस के बाद क्या है? Vector टी, ये Vector टी है। अब Vector टी को बना दूं मैं, ये कितना एंगल है? ये एंगल आएगा मेरा डेल्टा माइनस गामा। अब डेल्टा माइनस गामा एंगल पर Vector टी को बना दिया मैंने, ये बन गया मेरा Vector टी, ये एंगल है कितना? डेल्टा माइनस गामा, ठीक है। अब ये बहुभुज बन गया, नहीं बना, क्योंकि बहुभुज, चतुर्भुज, त्रिभुज, ये सब बंद आकृतियां होती है। ये आकृति मेरी अभी तक बंद नहीं हुई है। तो सदिशों के बहुभुज का नियम क्या कहता है? सदिशों के बहुभुज का नियम यही कहता है कि किसी बिंदु पर कार्यरत अनेक सदिशों का परिणामी अगर आपको ज्ञात करना है तो आप क्या करो, उन सदिशों को किसी बहुभुज की क्रमागत भुजाओं द्वारा निरूपित कर दो। देखो पहले P बनाया, फिर Q बनाया, R बनाया, S बनाया, T बनाया, एक एक ही क्रम में। P जहां खत्म हुआ अगला Vector वहां से शुरू, अगला Vector जहां खत्म हुआ उसके अगला वहां से शुरू, तो ये क्रमागत रूप से हो गया। तो इस प्रकार निरूपित कर दिया जाए तो उस बहुभुज को बंद करने वाली अंतिम भुजा, अब अंतिम भुजा कौन सी होगी बंद करेगी? ये विपरीत क्रम में। देखो क्रम कैसा चल रहा है, ऐसा। तो अगर मैं तीर इधर लगा दूंगा तो ये यही क्रम हो जाएगा, लेकिन विपरीत क्रम में तो तीर कैसा आएगा? ऐसा। विपरीत क्रम में परिणामी, परिणामी ये रिजल्टेंट लिख दो आर, इसको आर मत मानो, इसको कुछ और मान लो, इसको क्यू Vector मान लो, P Q R S T, इसको you Vector मान लो, ठीक है। इसको आर मत मानो, कंफ्यूजन हो जाएगा, इसको मान लो you Vector, ठीक है। तो परिणामी, परिणामी क्या है मेरा? Vector P plus Q plus U plus S plus T. तो इन सब का जो परिणामी आएगा उसके परिमाण एवं उसकी दिशा को बताता है। इस लाइन को अगर मैं मेजर कर लूँ तो स्केल से मल्टीप्लाई कर दूँ तो इसका मैग्नीट्यूड कितना होगा वो मुझे मिल जाएगा, साथ ही साथ इसका एंगल भी मुझे मिल जाएगा P से अगर मैं मेजर कर लूँ तो। तो ये क्या है मेरा सदिशों के बहुभुज का नियम, law of polygon of vectors, ठीक है। ये कब काम आता है? जब एक से एक मतलब दो से अधिक Vector एक ही बिंदु पर कार्य कर रहे हों। अब ये फोर्सेस भी हो सकते हैं, ये, ये कुछ और भी हो सकते हैं। अब एक खास बात समझो, अगर मैंने ये सब जमाए पी क्यू आर और ये आकृति खुद ब खुद ही बंद हो गई तो बंद हो गई, इसका मतलब परिणामी बनाने की जगह ही नहीं मिली, या फिर परिणामी की लंबाई जीरो। परिणामी की लंबाई जीरो मतलब जो परिणामी है वो जीरो, वो जीरो मतलब ये पहले ही अपने आप में संतुलन में है, इनका परिणामी कितना आ रहा है, जीरो आ रहा है, रिजल्टेंट जीरो आ रहा है। ठीक है, तो एक बार हम क्या करते हैं, एक बार हम तीनों के स्टेटमेंट को दोबारा रिपीट करते हैं। देखो पहला क्या था, सदिशों के त्रिभुज का नियम, law of triangle of vectors. ये क्या कहता था, किसी बिंदु पर किसी कोण पर कार्यरत दो सदिशों को त्रिभुज की दो क्रमागत भुजाओं द्वारा निरूपित कर दिया जाए तो त्रिभुज की तीसरी भुजा विपरीत क्रम में उन दोनों सदिशों के परिणामी सदिश के परिमाण एवं दिशा को व्यक्त करेंगी। ये हो गया त्रिभुज का नियम। सदिशों के समांतर चतुर्भुज का नियम, law of parallelogram of vectors. ये क्या कहता है कि किसी बिंदु पर कार्यरत दो सदिशों को अगर समांतर चतुर्भुज की दो आसन्न भुजाओं द्वारा निरूपित कर दिया जाए तो उन आसन्न भुजाओं के कटान बिंदु से गुजरने वाला विकर्ण इन दोनों सदिशों के परिणामी के परिमाण एवं दिशा को व्यक्त करेगा। ये दोनों किसके लिए एप्लीकेबल है, जब केवल और केवल दो सदिश हों तो उनका ये एडिशन देंगे, संयोजन देंगे मुझे। अब दो से ज़्यादा सदिश हो तो त्रिभुज के, सॉरी, सदिशों के बहुभुज का नियम। ये नियम क्या कहता है कि किसी बिंदु पर कार्यरत अनेक या फिर दो से अधिक सदिशों को मैं बहुभुज की भुजाओं द्वारा क्रमागत रूप से व्यक्त कर दूं, एक क्रम में व्यक्त कर दूं, तो उस बहुभुज को बंद करने वाली अंतिम भुजा विपरीत क्रम में उन सभी सदिशों के परिणामी सदिश के परिमाण एवं दिशा को व्यक्त करेगी। अगर आपसे एग्जाम में पूछ लिया जाए तो आपको दो ही चीज़ें बनानी है इसमें। एक तो आपको एक एक तीनों का डायग्राम बनाना होगा, साथ ही साथ आपको क्या लिखना होगा, इसका स्टेटमेंट लिखना होगा। अगर ये आपके सब्जेक्टिव पेपर में आता है तो ये नियम आपको पूरे पूरे नियम नंबर दिला देगा इतना ही लिखने पे। क्या चीज़, एक तो स्टेटमेंट लिखना है, दूसरा डायग्राम बनाना है। तो अगले लेक्चर में हम देखेंगे कि किस प्रकार से सदिशों या समांतर चतुर्भुज के नियम से हमने जो देखा था कि दो Vector का एडिशन क्या होता है, उसका मैथमेटिकल कैलकुलेशन करके उसका रिजल्टेंट का मैग्नीट्यूड कैसे निकालेंगे, परिमाण कैसे निकालेंगे एवं उसका थीटा दिशा कैसे निकालेंगे। तो आज के लेक्चर को यहीं विराम देते हैं। जय हिंद, जय भारत।